Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज हम अपनी इस वीडियो में टॉप 100 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि Most Expected रिपीटेड क्वेश्चंस होते हैं आपके एग्जाम्स के लिए। और ये जो क्वेश्चंस होते हैं सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं और जिन भी लोगों के द्वारा कोई एग्जाम दिया गया होगा तो उनको काफ़ी सारे क्वेश्चंस मिलेंगे जो कि उनके एग्जाम्स में पहले ही पूछे जा चुके हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो पहला क्वेश्चन है, which of the following is a folk dance of Mizoram and is performed by using bamboo stick. तो इनमें से कौन सा एक डांस है जो कि एक फोक डांस है मिजोरम स्टेट का, जिसमें कि जो बैम्बू स्टिक होती है उनको उस डांस फॉर्म में यूज किया जाता है। तो आपका आंसर हो जाएगा चिरऊ। चिरऊ डांस जो होता है ये एक फोक डांस है मिजोरम का, जिसमें कि बैम्बू स्टिक्स का यूज किया जाता है। तो डांस फॉर्म्स जो होती हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट रहती हैं। तो यहाँ पे जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा फोक डांसेस। फोक डांसेस की आपको सेपरेट वीडियो चैनल पे मिल जाएगी। कोई भी टॉपिक अगर हम इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं उसकी सेपरेट वीडियो ऑलरेडी आपको चैनल पे प्रोवाइड कराई जा चुकी है, तो आप उनको जरूर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Which of the following sports person wrote the autobiography book Ace Against Odd? तो एस अगेंस्ट ऑड जो बुक है ये किसकी ऑटोबायोग्राफी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सानिया मिर्जा। तो सानिया मिर्जा जो कि एक इंडियन स्पोर्ट्स पर्सन है, काफी फेमस रहती हैं, आप सबको पता होगा। इनकी एक ऑटोबायोग्राफी रहेगी जिसका टाइटल रहेगा Ace Against Odd. Finance secretary of India signs which currency note. तो आप सबको पता है कि जितने भी नोट होते हैं इंडिया में उनके ऊपर आरबीआई गवर्नर का साइन होता है, लेकिन कौन सा ऐसा इकलौता नोट होता है इंडिया का जिसके ऊपर फाइनेंस सेक्रेटरी जो है इंडिया के उनका साइन होता है? तो कौन सा नोट रहेगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा वन रुपी नोट। तो एक रुपए का जो नोट होता है सिर्फ उस पर फाइनेंस सेक्रेटरी का साइन होता है इंडिया में। With which country India share longest border? तो इंडिया की जो बाउंड्री है वो सबसे ज्यादा कौन सी कंट्री के साथ शेयर होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। तो बांग्लादेश जो कंट्री है उसके साथ सबसे ज्यादा बॉर्डर शेयर होता है इंडिया का। Who discovered that plants have life? तो प्लांट्स जो होते हैं उनका भी जीवन होता है, उनकी भी लाइफ होती है। ये किसने सबसे पहले खोजा था? तो हमारा आंसर हो जाएगा जेसी बोस। जेसी बोस जो है एक भारतीय रहेंगे, इनके द्वारा सबसे पहले बताया गया था कि प्लांट्स में भी जीवन होता है। Who was the last Mughal ruler? तो मुगल एम्पायर आपने पढ़ा होगा, मुगल एम्पायर जो है इंपॉर्टेंट रहता है पूरी, उसकी बाबर के द्वारा मुगल एम्पायर की नींव रखी गई थी। उसमें पूछा जाता है कि लास्ट रूलर कौन थे मुगल एम्पायर के, तो आपका आंसर हो जाएगा बहादुर शाह सेकंड। बहादुर शाह सेकंड जो थे लास्ट रूलर थे मुगल एम्पायर के। जितने भी एम्पायर रहेंगे, जितनी भी डायनेस्टी रहेंगी इंडिया की, उन सबके पहले रूलर कौन थे और उन सबके लास्ट रूलर कौन थे, ये आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, सेपरेट वीडियो चैनल पे मिल जाएगी।
अब अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बता देते हैं 2000 क्वेश्चंस की एक ई बुक रहेगी, सिर्फ 99 रुपीज़ में आपको प्रोवाइड कराई जा रही है। 67% ऑफ दिया जा रहा है। इंपॉर्टेंट क्यों रहती है? इंपॉर्टेंट इसलिए रहेगी आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आपको हर दिन की जो शिफ्ट रहती है उसमें 7 से 8 क्वेश्चन इस ई बुक से मिलते हैं। और इंपॉर्टेंट इसलिए भी रहेगी क्योंकि इसमें 500 साइंस के क्वेश्चन है, 500 स्टैटिक gk के, 500 CURRENT AFFAIR रहेगा 2020 का और 500 बेसिक gk के क्वेश्चन रहेंगे। अगर आपको करंट टाइम का CURRENT AFFAIR चाहिए 2021 का तो उसके लिए सेपरेट वीडियो बनाई गई है जो कि आपको 29 रुपीज़ में मिल जाएगी। दोनों ई बुक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराया गया है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके बाय कर सकते हैं। अगर आपको डाउनलोड करने में पेमेंट के बाद कोई इशू आता है तो हमारी जीमेल आईडी रहेगी, आप इस पर मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who was the founder of the Ghadar Party? तो जितनी भी पार्टी हो गई, मूवमेंट्स हो गई या फिर जो ऑर्गेनाइजेशंस हो गई, इन सबके फाउंडर आपसे ज़रूर पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। इसकी भी सेपरेट वीडियो चैनल पे मिलेगी। तो गदर पार्टी किसके द्वारा फाउंड करी गई? तो हमारा आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी। तो हरदयाल और सोहन सिंह भकना, इन दोनों के द्वारा मिलके गदर पार्टी को फाउंड किया गया था। Battle of Plassey was fought in the year. Battle of Plassey कब लड़ी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1757। 1757 में बैटल ऑफ प्लासी को लड़ा गया था। इस वीडियो में हम पूरी डिटेल में क्वेश्चंस नहीं डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि सेपरेट वीडियो ऑलरेडी टॉपिक पे आपको मिल जाएगी। 100 क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे तो काफ़ी बड़ी वीडियो बन सकती है, इसलिए जो डायरेक्ट होंगे क्वेश्चन आंसर वो आपको बताए जाएंगे, थोड़ी बहुत कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी आपको मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। The national anthem was adopted by the Constituent Assembly in. तो नेशनल एंथम जो इंडिया का अडॉप्ट किया गया था वो कब किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 24 जनवरी 1950। 24 जनवरी 1950 को नेशनल एंथम को इंडिया के अडॉप्ट किया गया था। Reserve Bank of India was founded in which of the following year? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को कौन से साल में फाउंड किया गया था? आप सबको पता होगा, हमारा आंसर हो जाएगा 1935। 1935 में आरबीआई को फाउंड किया गया था। हमने आपको 3 ईयर बताए हैं आरबीआई के जो कि आपको याद रखने हैं। 1935 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को फाउंड किया गया था। 1937 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो हेडक्वार्टर है उसको कोलकाता से बदलकर मुंबई कर दिया गया था और 1949 में आरबीआई को नेशनलाइज किया गया था। काफ़ी बार पूछा जाता है कि आरबीआई नेशनलाइज कब हुआ था, तो आपका आंसर हो जाएगा 1949। The Aga Khan Cup is related to which sport? तो स्पोर्ट्स से रिलेटेड कौन कौन सी ट्रॉफी होती है, पर्सनैलिटीज कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, इस टाइप के क्वेश्चन काफ़ी देखने को मिलते हैं एग्जाम्स में। तो आगा खान कप जो होता है कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड होता है, हमारा आंसर हो जाएगा हॉकी। तो हॉकी जो स्पोर्ट होता है उससे रिलेटेड होता है Aga Khan Cup.
Which act is known as charter act of slavery? तो चार्टर एक्ट ऑफ स्लेवरी के नाम से कौन से एक्ट को जाना जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा the government of India act 1935। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो लाया गया था 1935 में, उसको चार्टर एक्ट ऑफ स्लेवरी के नाम से भी जाना जाता है। In which state of India is Orang national park situated? Important इसलिए रहेगा क्योंकि राजीव गांधी औरंग नेशनल पार्क पहले इसका पूरा नाम था, उसमें से राजीव गांधी जो शब्द है उसको हटा दिया गया है, अब इसको सिर्फ औरंग नेशनल पार्क बना दिया गया है। कौन सी स्टेट में है? तो हमारा आंसर हो जाएगा असम। असम स्टेट में लोकेटेड है Orang national park. National park की एक सेपरेट वीडियो है जो कि बिल्कुल डिटेल फुल इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी, क्योंकि उसमें टोटल 106 के 106 नेशनल पार्क आपको कवर कराए गए हैं, आप उसको देख सकते हैं, चैनल पे मिल जाएगी। Which river is known as the handmaid of Narmada? Handmaid of Narmada के नाम से कौन सी रिवर को जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ताप्ती। ताप्ती रिवर को हैंडमेड ऑफ नर्मदा रिवर भी बोला जाता है। Which of the following will be India's first solar mission? Bharat का पहला सोलर मिशन कौन सा होगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा Aditya L one mission. Aditya L one mission जो है ये इंडिया का पहला सोलर मिशन होगा और जो सूरज होगा, जो सूर्य होता है, उसको देखने के लिए आदित्य एल वन मिशन जो है इसको लॉन्च किया जाएगा। तो ये इंडिया का पहला सोलर मिशन है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who among the following is not a Bharat Ratna awardee? तो गिवन ऑप्शंस में से किसको भारत रत्न अवार्ड से सम्मानित नहीं किया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी। तो महात्मा गांधी को कभी भी भारत रत्न अवार्ड नहीं दिया गया है, बाकी तीनों को भारत रत्न अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है। आपसे ईयर भी पूछे जाते हैं कि इस व्यक्ति को कौन से साल में भारत रत्न अवार्ड दिया गया था, तो भारत रत्न की भी सेपरेट वीडियो मिलेगी। Ranganathittu bird sanctuary is located in. Ranganathittu bird sanctuary कहां पे है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कर्नाटका। कर्नाटका स्टेट में है Ranganathittu bird sanctuary. Aadi Perukku festival is celebrated in which of the following Indian state? तो आदि पेरुकु जो फेस्टिवल है कौन सी स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तमिलनाडु स्टेट का फेस्टिवल है Aadi Perukku. Who was the first chief justice of Supreme Court? Bharat के सुप्रीम कोर्ट के पहले चीफ जस्टिस कौन थे, पहले डिफेंस मिनिस्टर कौन थे, पहले रेलवे मिनिस्टर कौन थे, पहली महिला गवर्नर कौन थी, पहली महिला चीफ मिनिस्टर कौन थी? तो इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं ये भी काफी देखने को मिलते हैं। तो पहले चीफ जस्टिस कौन थे सुप्रीम कोर्ट के? तो हमारा आंसर हो जाएगा justice Hiralal J Kania. Justice Hiralal J Kania जो थे ये पहले चीफ जस्टिस थे सुप्रीम कोर्ट के। सुप्रीम कोर्ट स्टैब्लिश हुआ था 1950 में।
Which state is the largest rice producing state of India? तो इंडिया में सबसे ज्यादा कौन सी स्टेट राइस का प्रोडक्शन करती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल स्टेट में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है राइस का, चावल का। अगर आपसे शुगर का पूछा जाए, शुगर या फिर शुगर केन का जो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है वो कहाँ पे होता है, तो आपका आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। अगर आपसे डायमंड का पूछा जाए कि डायमंड की जो, जो डायमंड प्राप्त होता है, जो डायमंड की खदानें हैं, जो डायमंड प्रोड्यूस होता है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है, तो आपका आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। और सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कवर कहाँ पे है, तो आपका आंसर हो जाए मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में ही सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क भी हैं। टोटल कितने नेशनल पार्क हैं, तो ग्यारह नेशनल पार्क हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, In which year Indus water treaty was signed between India and Pakistan? तो सबसे पहले तो यही क्वेश्चन होता है कि किस किस के बीच में साइन करी गई थी, तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में साइन करी गई थी, कौन से साल में की गई थी, तो हमारा आंसर हो जाएगा नाइनटीन सिक्सटी। उन्नीस सौ साठ में इंडस वाटर ट्रीटी को साइन किया गया था इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। Who is also known by the name Punjab Kesari? तो पंजाब केसरी के नाम से किसको जाना जाता था, तो हमारा आंसर हो जाएगा लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी के नाम से भी जाना जाता था। और जितने भी फ्रीडम फाइटर्स हैं उनके कुछ ना कुछ निकनेम्स होते हैं, तो वो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। Brahmo Samaj was founded by whom? Brahmo Samaj किसके द्वारा फाउंड किया गया, तो आपको पता होगा राजा राम मोहन रॉय। राजा राम मोहन रॉय ने फाउंड किया था ब्रह्मो समाज को। What is the duration of the singing of our national anthem? तो हमारा जो नेशनल एंथम है उसको गाने का जो टोटल टाइम पीरियड है, कितनी देर के लिए गाया जाता है, वो कितना है, तो हमारा आंसर हो जाएगा बावन सेकेंड। तो बावन सेकेंड जो है ये ड्यूरेशन है सिंगिंग का नेशनल एंथम का इंडिया की। In human body where is the digestion of protein occurs? तो डाइजेशन ऑफ प्रोटीन, जो प्रोटीन होता है वो जो डाइजेस्ट होता है वो कहाँ पे होता है, तो आपका आंसर हो जाएगा स्मॉल इंटेस्टाइन। जो हमारा फूड होता है उसका जो लास्ट डाइजेशन का प्रोसेस होता है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में ही होता है। प्रोटीन भी स्मॉल इंटेस्टाइन में ही डाइजेस्ट होते हैं। और अगर आपसे पूछा जाए कि डाइजेशन का जो प्रोसेस होता है वो कहाँ से स्टार्ट होता है, तो वो होता है माउथ से स्टार्ट। माउथ में जो सलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं वो सलाइवा को सिक्रीट करते हैं, जिससे कि फूड जो होता है वो लुब्रिकेट होता है और वहां से जो डाइजेशन का प्रोसेस होता है वो स्टार्ट हो जाता है। तो स्टार्ट होता है माउथ से और जो लास्ट प्रोसेस होता है वो होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में डाइजेशन का। ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, What is the SI unit of electrical conductivity? Electrical conductivity की एसआई यूनिट क्या होती है, तो एसआई यूनिट की भी सेपरेट वीडियो चैनल पे आपको मिल जाएगी। हमारा आंसर हो जाएगा साइमन। साइमन जो होती है ये एसआई यूनिट होती है इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की।
Which is the smallest gland of our body? तो हमारी जो बॉडी है उसमें जो सबसे छोटी ग्लैंड है वो कौन सी होती है? सबसे बड़ी आपको पता होगा लीवर जो होता है सबसे बड़ा ग्लैंड होता है हमारी बॉडी का। और अगर हमारी बॉडी का सबसे बड़ा पार्ट आपसे पूछा जाए क्या होता है तो स्किन जो होती है वो सबसे बड़ा होता है, ग्लैंड में होता है लीवर। और अगर सबसे छोटा पूछा जाए कि सबसे छोटा ग्लैंड कौन सा होता है तो आपका आंसर हो जाएगा पाइनियल ग्लैंड। पाइनियल ग्लैंड जो होता है हमारे ब्रेन में प्रेजेंट होता है। जो पिट्यूटरी ग्लैंड होती है वो भी ब्रेन में होती है, पाइनियल ग्लैंड जो होती है ये भी होती है हमारे ब्रेन में प्रेजेंट। तो ये आपको ध्यान रखना है। एड्रिनल ग्लैंड आप देख सकते हैं, एड्रिनल ग्लैंड मोस्ट इंपॉर्टेंट रहती है। और ये जो होती है, जो किडनी होती है उसके अपर साइड प्रेजेंट होती है। और जो हमारी जो ब्लड प्रेशर होता है, जो बॉडी जो हमारा ब्लड प्रेशर होता है वो डिपेंड होता है एड्रिनल ग्लैंड पे। ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। Which is the hardest part of human body? तो हमारी बॉडी का सबसे हार्डेस्ट पार्ट क्या होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा इनेमल। टूथ इनेमल जो होता है ये हार्डेस्ट पार्ट होता है हमारी बॉडी का। फिमर जो होती है सबसे बड़ी बोन होती है जिसको कि थाई बोन भी बोला जाता है। और स्टेप्स जो होती है सबसे छोटी बोन होती है जो कि हमारे ईयर में प्रेजेंट होती है। ईयर में कितनी बोन होती है? तो तीन बोन्स होती है, उसमें जो स्टेप्स होती है वो सबसे छोटी बोन होती है। अगर आपसे ये पूछा जाता है कि हार्डेस्ट एलिमेंट क्या होता है सबसे दुनिया में, तो आपका आंसर हो जाएगा डायमंड। अभी तक की खोज के मुताबिक डायमंड जो है वो हार्डेस्ट एलिमेंट होता है। Who discovered the first antibiotic? तो फर्स्ट एंटीबायोटिक पहले सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए सबसे पहली जो एंटीबायोटिक थी वो क्या थी। तो आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर हो जाएगा पेनिसिलिन। पेनिसिलिन जो थी ये सबसे पहली एंटीबायोटिक थी जो कि डिस्कवर करी गई थी। फिर आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि एंटीबायोटिक सबसे पहली जो पेनिसिलिन होती है ये किसके द्वारा डिस्कवर करी गई, तो आपका आंसर हो जाएगा अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो है इनके द्वारा डिस्कवर करा गया था एंटीबायोटिक को, पहली एंटीबायोटिक को 1928 में, जिसका नाम रहेगा पेनिसिलिन। तो आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who is the author of the book to a hunger free world जो बुक है किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा M S Swaminathan. M S Swaminathan को क्या बोला जाता है? तो father of green revolution in India के नाम से भी जाना जाता है एम एस स्वामीनाथन को। इनके द्वारा ही बुक लिखी गई है to a hunger to a hunger free world. World Trade Organization जिसको कि डब्ल्यू टी ओ भी बोला जाता है was started in which year? तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को कब स्टार्ट किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1995। नगोजो ओकोंजो इवियालो जो हैं ये करंट टाइम में डब्ल्यू टी ओ की सेक्रेटरी जनरल रहेंगी, जिनका अभी हाल ही में अपॉइंटमेंट किया गया है और आगे आने वाले एग्जाम्स में 100% ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Which enzyme converts glucose into ethanol? तो आपको ये पता होगा ग्लूकोज होता है उसको इथेनॉल में कन्वर्ट किया जाता है। कौन सा एंजाइम होता है जिसकी मदद से ग्लूकोज को इथेनॉल में कन्वर्ट किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जाइमेज। जाइमेज जो होता है ये एक एंजाइम होता है जिसकी मदद से ग्लूकोज को इथेनॉल में कन्वर्ट किया जाता है। और जो जाइमेज एंजाइम होता है, जो ईस्ट होता है उसमें मेनली ये अकर होता है, जो नेचुरल निकलता है वो ईस्ट में होता है जाइमेज, तो ये आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, What is the upper layer of skin called? तो स्किन की जो अपर लेयर होती है, भारी जो सतह होती है, उसको क्या बोला जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा एपिडर्मिस। एपिडर्मिस जो होती है ये अपर लेयर होती है हमारी ह्यूमन स्किन की। अब जो ह्यूमन अब जो ह्यूमन स्किन होती है लार्जेस्ट ऑर्गन होता है। लार्जेस्ट ऑर्गन क्या होता है ह्यूमन बॉडी का? तो वो हो जाएगा स्किन। और अगर आपसे लार्जेस्ट ग्लैंड पूछा जाए तो वो लीवर होता है, हमने पीछे डिस्कस करा। अब हमारी जो स्किन होती है ये कितने पार्ट में डिवाइड होती है? तो सेवन लेयर्स होती हैं जिसमें हमारी जो ह्यूमन स्किन होती है वो डिवाइडेड होती है, जिसमें जो आउटर मोस्ट लेयर होती है उसका नाम होता है epidermis. Coil of the heater is made up of, तो हीटर का कॉइल किससे बना होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा नाइक्रोम। नाइक्रोम जो होता है इसका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो काफी ज्यादा होता है और ये बॉइल होके गर्म होके ये हीट फेंकता है, तो इसकी वजह से नाइक्रोम जो होता है उसका यूज करा जाता है कॉइल्स में। Who is known as the father of civil aviation in India? तो फादर ऑफ सिविल एविएशन के नाम से किसको जाना जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा जेआरडी टाटा। जेआरडी टाटा को फादर ऑफ सिविल एविएशन के नाम से जाना जाता है इंडिया में। How many pairs of ribs are present in human body? तो हमारी जो बॉडी है ह्यूमन बॉडी में जो रिब्स होते हैं उनका पेयर कितने होते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा ट्वेल्व। ट्वेल्व जो होते हैं ये पेयर्स होते हैं रिब्स में। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाए कि टोटल रिब्स कितनी होती हैं तो आपका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर रिब्स होती हैं जो कि पेयर में, एक पेयर में दो रिब्स होती हैं, तो ट्वेल्व पेयर्स होते हैं रिब्स के और ट्वेंटी फोर होती हैं टोटल रिब्स। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which of the following was published by Gandhi ji during his stay in South Africa? तो जब गांधी जी साउथ अफ्रीका में रहते थे उस टाइम पे गांधी जी के द्वारा एक न्यूज़पेपर पब्लिश किया गया था, उसका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा इंडियन ओपिनियन। इंडियन ओपिनियन जो है ये एक न्यूज़पेपर है जिसको पब्लिश किया गया था गांधी जी के द्वारा साउथ अफ्रीका में। अब साउथ अफ्रीका से इंडिया वापस कब आए थे गांधी जी? तो 9 जनवरी 1950, 9 जनवरी 1915 में महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से वापस आए थे इंडिया, और इसीलिए हम 9 जनवरी को हर साल एनआरआई डे या फिर प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि उसी दिन महात्मा गांधी वापस आए थे इंडिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Name the cell which directly convert solar energy into electrical energy. तो सोलर एनर्जी से इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है कौन सी सेल के थ्रू? तो हमारा आंसर हो जाएगा फोटोवोल्टिक सेल। फोटोवोल्टिक सेल जो होती है ये डायरेक्टली कन्वर्ट करती है सोलर एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में।
Who is known as the Bismarck of India? Bismarck of India किसको जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा वल्लभ भाई पटेल। वल्लभ भाई पटेल को बिस्मार्क ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता था। Who was the first recipient of Jnanpith award? तो ज्ञानपीठ अवार्ड के पहले रेसिपेंट कौन थे? सबसे पहले ज्ञानपीठ अवार्ड किसको दिया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा जी शंकर कुरुप। जी शंकर कुरुप जो है फर्स्ट रेसिपेंट हैं ज्ञानपीठ अवार्ड के। When is international workers day observe? Days के ऊपर क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है एग्जाम में, तो हमारा आंसर हो जाएगा 1 मई। फर्स्ट मई को हर साल ऑब्जर्व किया जाता है international workers day. The average life span of red blood cell is about. तो आरबीसी जो होती है उनकी लाइफ स्पैन कितनी होती है एवरेज? तो हमारा आंसर हो जाएगा 100 से 120 डेज। तो 100 दिन से लेके 120 दिन तक की लाइफ साइकिल होती है, लाइफ स्पैन होता है रेड ब्लड सेल्स का। Who is the author of the book titled Azadi freedom fascism fiction? तो आज़ादी फ्रीडम फैसिज्म फिक्शन जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अरुंधति रॉय, जिनको सबसे पहले मैन बुकर प्राइज दिया गया था। अरुंधति रॉय, उनके द्वारा बुक लिखी गई है आज़ादी फ्रीडम फैसिज्म फिक्शन, जो कि पहली महिला है जिनको मैन बुकर प्राइज मिला था। Sardar Sarovar dam is on which river? Sardar Sarovar dam is on which of the following river? तो सरदार सरोवर डैम जो है ये कौन सी रिवर पे है? तो आपका आंसर हो जाएगा नर्मदा। नर्मदा जो रिवर है उसके ऊपर, उसके अराउंड सिचुएटेड है सरदार सरोवर डैम। अगर आपसे कोई भी डैम पूछा जा रहा है, लेक पूछा जा रहा है या फिर फॉल पूछा जा रहा है, कुछ भी पूछा जा रहा है, तो उसमें तीन, उसमें दो क्वेश्चंस होते हैं। एक तो आपसे पूछा जाता है कि रिवर कौन सी रहेगी और दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे स्टेट कौन सी है। तो स्टेट आपको ज़रूर ध्यान रखनी है, कौन कौन सी स्टेट रहेगी जहां पे लोकेटेड है। तो आपका आंसर हो जाएगा गुजरात। गुजरात स्टेट में लोकेटेड है सरदार सरोवर डैम। और सरदार सरोवर डैम जो है ये वाटर जो होता है, वाटर सप्लाई जो होता है, इलेक्ट्रिसिटी जो होती है, ये प्रोवाइड कराता है चार स्टेट्स को। कौन कौन सी स्टेट रहेंगी? तो मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान और गुजरात, चार स्टेट्स को वाटर इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कराई जाती है सरदार सरोवर डैम के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। The part of the eye which can be transplanted is. तो हमारी आँख का कौन सा पार्ट होता है जो कि ट्रांसप्लांट किया जाता है? अगर हम अपनी आँख जो होते हैं वो किसी और व्यक्ति को डोनेट कर रहे हैं तो हमारी आँख का कौन सा पार्ट होगा जो कि डोनेट किया जाएगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा कॉर्निया। कॉर्निया जो होता है हमारी आँख का पार्ट होता है जिसको ट्रांसप्लांट किया जाता है, डोनेट किया जाता है। Which of the following is not an ore of magnesium? तो मैग्नीशियम की इनमें से कौन सी ओर नहीं है? तो हमारा आंसर हो जाएगा नाइट्रे। नाइट्रे जो होती है ये ओर नहीं है मैग्नीशियम की। एप्सम सॉल्ट आपको पता ही है, मैग्नीशियम सल्फर जो होता है उसको एप्सम सॉल्ट भी बोला जाता है। डोलोमाइट भी एक ओर है मैग्नीशियम का और मैग्नेसाइट भी होता है। तो ये तीनों ओर है मैग्नीशियम के।
The headquarter of the International Council on Monuments and Sites, जिसको कि इकोमोस भी बोला जाता है, इज लोकेटेड एट। तो International Council on Monuments and Site का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पेरिस, फ्रांस। तो पेरिस जो कि कैपिटल है फ्रांस की, वहां पे हेडक्वार्टर है International Council on Monuments and Sites का। Mount Harriet National Park is situated in which place? तो माउंट हेरियट नेशनल पार्क जो है ये कहाँ पे सिचुएटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। तो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड जो है यहाँ पे नौ नेशनल पार्क्स हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। दूसरे नंबर पे सबसे ज्यादा नेशनल पार्क कहाँ पे है इंडिया में, तो वो है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड पे। नौ नेशनल पार्क हैं, उसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है mount Mount Harriet National Park. Panthi dance is the most popular folk dance form of which state? तो पंथी डांस जो है ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फोक डांस है कौन सी स्टेट का? तो हमारा आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ स्टेट का एक इंपॉर्टेंट डांस है Panthi dance. Which of the following is the smallest bird? Smallest bird कौन सी है? तो आपको पता होगा हमिंग बर्ड जो है ये सबसे स्मॉलेस्ट बर्ड है दुनिया की। The Pulitzer Prize is associated with which of the following? तो पुलित्जर प्राइज कौन सी फील्ड में दिया जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा जर्नलिज्म। जर्नलिज्म की फील्ड में दिया जाता है, सम्मानित किया जाता है पुलित्जर प्राइज से। Name of the person popularly known as Gurudev. तो गुरुदेव के नाम से किसको जाना जाता था? तो हमारा आंसर हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर जी को जाना जाता था गुरुदेव के नाम से। इनको इंडिया में सबसे पहले नोबेल प्राइज मिला था। कौन सी बुक के लिए मिला था? तो गीतांजलि जो बुक है रविंद्रनाथ टैगोर की, उनके लिए इनको सम्मानित किया गया था। A candidate must have completed what age to be a member of Lok Sabha? तो लोकसभा का मेंबर बनने के लिए मिनिमम कितनी एज होनी चाहिए? तो हमारा आंसर हो जाएगा 25 इयर्स। 25 इयर्स जो होती है मिनिमम एज होती है लोकसभा का मेंबर बनने के लिए। Which gland is responsible for the secretion of insulin? Insulin जो होता है ये कौन सी ग्लैंड के द्वारा सिक्रीट किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पेनक्रियाज। तो पेनक्रियाज जो होती है ग्लैंड होती है जिसके द्वारा इंसुलिन को सिक्रीट किया जाता है, और इंसुलिन जो होता है अगर इसकी बॉडी में कमी होती है तो उसकी वजह से ही डायबिटीज की परेशानी आती है। Who among the following was first recipient of Rajiv Gandhi Khel Ratna award? तो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड का अब नाम बदल दिया गया है, क्या नाम रहेगा? तो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड नाम रख दिया गया है राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड का। तो इसके जो पहले रेसिपेंट थे, सबसे पहले किसको मिला था? तो हमारा आंसर हो जाएगा विश्वनाथ आनंद। तो विश्वनाथ आनंद जो कि इंडियन चेस प्लेयर हैं, इनको सबसे पहले सम्मानित किया गया था राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से या फिर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से।
Where is located Central Rice Research Institute in India? तो सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कटक। कटक जो जगह है यहाँ पे हेडक्वार्टर है, यहाँ पे लोकेटेड है Central Rice Research Institute. World No Tobacco Day is observed on. तो वर्ल्ड नो टबैको डे जो होता है ये कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा थर्टी फर्स्ट मई। हर साल थर्टी फर्स्ट मई को वर्ल्ड नो टबैको डे के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है। Which chemical compound is called pearl ash? तो पर्ल ऐश कौन से केमिकल कंपाउंड को कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पोटेशियम कार्बोनेट। पोटेशियम कार्बोनेट जो होता है इसको पर्ल ऐश के नाम से भी जाना जाता है। Who is the author of the book Freedom Behind Bars? तो फ्रीडम बिहाइंड बार्स जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा किरण बेदी। किरण बेदी जो है ये पहली महिला आईपीएस ऑफिसर हैं इंडिया की जिनके द्वारा बुक लिखी गई है Freedom Behind Bars. International Women's Day is celebrated on which date? International Women's Day कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एट मार्च। हर साल एट मार्च को इंटरनेशनल वुमेन्स डे के रूप में मनाया जाता है। Bhimbetka rock shelter is a UNESCO World Heritage Site located in. तो भीमबेटका रॉक शेल्टर्स जो है कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश स्टेट जो है वहीं पे लोकेटेड है भीमबेटका रॉक शेल्टर्स। और जो खजुराहो टेम्पल्स हैं वो भी रहेंगे मध्य प्रदेश स्टेट में। और दो केव्स पूछी जाती हैं, अजंता केव्स, इलोरा केव्स और एलिफेंटा केव। तीन केव होती हैं, ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो ये है महाराष्ट्र स्टेट में। Who is also known by the name Grand Old Man of India? Grand Old Man of India किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी जो हैं इनको Grand Old Man of India के नाम से भी जाना जाता है। The Shakti military exercise is a exercise between India and dash. तो शक्ति मिलिट्री एक्सरसाइज जो है इंडिया और कौन सी कंट्री के बीच में होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा फ्रांस। इंडिया और फ्रांस के बीच में होती है Shakti military exercise. Whose image is printed on the back side of ten rupee new note? तो दस रुपए का जो नया नोट आया है उसके बैक साइड में किसकी इमेज प्रिंट है? तो हमारा आंसर हो जाएगा Konark Sun Temple. Konark Sun Temple जो है इसकी जो इमेज रहेगी ये दस रुपए के नोट के पीछे की साइड प्रिंटेड है। ये आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो जितने भी न्यू नोट रहेंगे उनके पीछे किसकी प्रिंट है इमेज, ये आपको पता होनी चाहिए। What is the pH level of lemon juice? Lemon juice का पीएच लेवल कितना होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 2.4। तो लेमन जूस थोड़ा एसिडिक होता है, 2.4 जो होता है लेमन जूस का पीएच लेवल होता है। तो इसमें 2.4 के अराउंड आपको जो भी ऑप्शन मिल जाएगा वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि 2.4 मतलब इसके अराउंड आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Which of the following is a female sex hormone? Female sex hormone क्या होता है, कौन कौन से होते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी। तो प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन ये दो होते हैं जो कि फीमेल सेक्स हार्मोन्स होते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि मेल सेक्स हार्मोन कौन सा होता है तो आपका आंसर हो जाएगा टेस्टोस्टेरोन। टेस्टोस्टेरोन जो होता है ये होता है मेल सेक्स हार्मोन। अब यहाँ पे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि जो फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होता है वो कहाँ पे होता है? तो फीमेल्स में जो फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होता है वो होता है फैलोपियन ट्यूब। फैलोपियन ट्यूब आपको याद रखना है, वहां पे फर्टिलाइजेशन होता है। The Nalanda University was founded by, Nalanda University किसके द्वारा फाउंड की गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा कुमारगुप्त। तो कुमारगुप्त जो है इनके द्वारा फाउंड किया गया था नालंदा यूनिवर्सिटी को। नालंदा यूनिवर्सिटी कहाँ पे है? तो नालंदा यूनिवर्सिटी और विक्रमशिला यूनिवर्सिटी दोनों इंपॉर्टेंट हैं, दोनों रहेंगी बिहार स्टेट में located. Which instrument is used to measure depth of sea? तो सी जो होती है, ओशन होता है, उसकी जो गहराई होती है उसको किस इंस्ट्रूमेंट के थ्रू नापा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा फैथोमीटर। फैथोमीटर जो होता है एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसकी मदद से डेप्थ ऑफ सी को नापा जाता है। Study of bird is known as, तो बर्ड्स की स्टडी को क्या कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑर्निथोलॉजी। ऑर्निथोलॉजी जो होती है ये होती है study of birds. Study of animal होता है जूलॉजी और स्टडी ऑफ प्लांट्स होता है botany. Forty ninth parallel is the border line between, forty ninth parallel जो है एक बॉर्डर लाइन है किस किस के बीच में? तो हमारा आंसर हो जाएगा अमेरिका एंड कनाडा। अमेरिका और कनाडा, अमेरिका और कनाडा को जो डिवाइड करती है बॉर्डर लाइन वो रहेगी फोर्टी नाइन्थ पैरेलल। इंडिया और पाकिस्तान को कौन सी लाइन डिवाइड करती है? तो रेड क्लिफ लाइन जो है ये बॉर्डर लाइन रहेगी जो कि डिवाइड करती है इंडिया और पाकिस्तान को, और साथ ही साथ इंडिया और बांग्लादेश को भी। अगर आपसे पूछा जाए कि इंडिया और चाइना को कौन सी बॉर्डर लाइन डिवाइड करती है तो आपका आंसर हो जाएगा मैकमोहन लाइन। मैकमोहन लाइन है इंडिया चाइना के बीच में और रेड क्लिफ लाइन है इंडिया पाकिस्तान के बीच में। What is the chemical formula of caustic soda? तो कास्टिक सोडा का केमिकल फॉर्मूला क्या होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा NaOH। NaOH जो होता है ये केम का, ये केमिकल फॉर्मूला होता है कास्टिक सोडा का। केमिकल फॉर्मूला और केमिकल नेम के ऊपर भी आपको सेपरेट वीडियो चैनल पे मिल जाएगी। Total number of high courts in India, India में टोटल कितने हाई कोर्ट्स हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा 25। 25 हाई कोर्ट्स हैं इंडिया में। अगर कोई कम या फिर ज़्यादा होता है तो उसके हिसाब से आपका आंसर जो रहेगा वो वो डिसाइड हो जाता है। अगर आपको 25 ऑप्शन में मिला है तो अभी आपका 25 ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और हाई कोर्ट्स जो होते हैं, कितने हाई कोर्ट्स हैं? 28 स्टेट्स हैं, 8 यूनियन टेरिटरीज हैं, कहाँ कहाँ पे उनके हाई कोर्ट्स लगते हैं इसकी भी सेपरेट वीडियो चैनल पे मिल जाएगी। Where is the headquarter of Asian Development Bank located? तो एडीबी जो बैंक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मनीला, फिलीपींस। अगर वर्ल्ड बैंक, अगर वर्ल्ड बैंक का पूछा जाए तो वो रहेगा वॉशिंगटन डीसी, अमेरिका में।
Who gave who who has given the slogan Inquilab Zindabad? Inquilab Zindabad slogan किसने दिया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा हजरत मोहानी। हजरत मोहानी के द्वारा इनकलाब जिंदाबाद स्लोगन दिया गया था और ये पॉपुलर किया गया था भगत सिंह के द्वारा। Who was the first railway minister of India? Bharat के पहले रेलवे मिनिस्टर कौन थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा जॉन मथाई। जॉन मथाई जो थे ये पहले रेलवे मिनिस्टर थे इंडिया के। Second battle of Panipat was fought between Hemu and Akbar forces in which year? तो सेकंड बैटल ऑफ पानीपत जो हुई थी ये कब हुई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा 5 नवंबर 1556। पहली बैटल कब हुई थी? तो वो हुई थी 21 अप्रैल 1526 में। थर्ड बैटल कब हुई थी? तो 14 जनवरी 1761 में। ये तीन बैटल रहेंगी जो कि आपको ध्यान रखनी है। पानीपत की तीनों बैटल इंपॉर्टेंट रहती हैं। पहली बैटल आपको जरूर ध्यान रखनी है, बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुई थी, जिसमें मुगल एम्पायर जो था बाबर के द्वारा स्थापित किया गया था और जो लोधी वंश है इब्राहिम लोधी जो कि लास्ट रूलर थे उनके द्वारा, वो लास्ट रूलर थे, उनको मार दिया गया था फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में। Mother Teresa was awarded the Nobel Peace Prize in which year? Mother Teresa को नोबेल पीस प्राइज दिया गया था कौन से साल में? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1979। 1979 में मदर टेरेसा को नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित किया गया था। Telecom regulatory authority of India, जिसको कि ट्रे भी बोला जाता है, was founded in which year? तो telecom regulatory authority of India कब फाउंड की गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1997। 1997 में फाउंड किया गया था ट्रे को। Who is the author of the book the argumentative Indian? The argumentative Indian book के ऑथर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अमर्त्य सेन। अमर्त्य सेन ऑथर हैं आर्गुमेंटेटिव इंडियन बुक के। बुक्स एंड ऑथर्स के ऊपर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो हमने बना रखी है, आपको चैनल पे मिल जाएगी। अलग-अलग सेपरेट वीडियोस हैं, मॉडर्न हिस्ट्री की, मिडेवल की और एंशिएंट की, तीनों की अलग-अलग आपको वीडियो मिलेंगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Where is the headquarter of International Monetary Fund IMF located? तो आईएमएफ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो हमारा आंसर हो जाएगा वॉशिंगटन डीसी यूएसए। वॉशिंगटन डीसी में हेडक्वार्टर है आईएमएफ का, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का। अगर आईएमएफ की बात करी जाए तो आईएमएफ की डायरेक्टर कौन है? तो क्रिस्टलिना जॉर्जिया जो है ये करंट टाइम में डायरेक्टर हैं आईएमएफ की। आईएमएफ की चीफ इकोनॉमिस्ट आपसे पूछी जाती है क्योंकि वो भारतीय रहेंगी। कौन है? तो गीता गोपीनाथ जो है एक इंडियन रहेंगी, ये चीफ इकोनॉमिस्ट हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की। What is the capital of Malaysia? Malaysia country की कैपिटल क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा Kuala Lumpur. What is the full form of NEFT? NEFT की फुल फॉर्म क्या होती है? तो हमारा आंसर रहेगा national electronic fund transfer. National electronic fund transfer full form होती है एनईएफटी की। Twenty second Commonwealth Games 2022 are going to held in. तो 22वां जो कॉमनवेल्थ गेम्स का एडिशन होगा 2022 में वो कहाँ पे होगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा बर्मिंघम। बर्मिंघम यूनाइटेड किंगडम में होने जा रहा है ट्वेंटी सेकेंड कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में।
Where is the headquarter of FIFA located? FIFA जो है फुटबॉल से रिलेटेड होता है, हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जूरिच स्विट्जरलैंड। जूरिच स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है फीफा का। Guru Nanak Dev ji was born in which year? तो गुरु नानक देव जी जो है इनका जन्म कब हुआ था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1469। 1469 में जन्म हुआ था गुरु नानक देव जी का। Who was the youngest person to become the prime minister of India? तो प्राइम मिनिस्टर बनने वाले यंगेस्ट पर्सन कौन है इंडिया के? तो हमारा आंसर हो जाएगा राजीव गांधी। राजीव गांधी जो थे ये यंगेस्ट पर्सन थे प्राइम मिनिस्टर बनने वाले इंडिया के। Sagarmala project was launched for the development of ports in India on. तो सागरमाला प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया था पोर्ट्स की डेवलपमेंट के लिए इंडिया में कब? तो हमारा आंसर हो जाएगा 31 जुलाई 2015। तो 31 जुलाई 2015 में सागरमाला प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया था, जिससे कि जो पोर्ट्स हैं इंडिया में उनको डेवलप किया जा सके। Swaraj is my birth right and I shall have it slogan was given by. तो ये जो स्लोगन है किसके द्वारा दिया गया था सबको पता होता है, हमारा आंसर हो जाएगा बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक ने स्लोगन दिया था Swaraj is my birth right and I shall have it. Rani ki Vav is located in which state of India? Rani ki Vav कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा गुजरात। गुजरात स्टेट में लोकेटेड है रानी की वाव। Rihand dam is located in which state of India? तो हमारा आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो इंडिया की जो सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड स्टेट है उत्तर प्रदेश, वहां पे लोकेटेड है Rihand dam. Who is the founder of Prarthana Samaj? तो प्रार्थना समाज किसके द्वारा फाउंड किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा आत्माराम पांडुरंग। तो पांडुरंग ब्रदर जो थे, एक तो आत्माराम थे और इनके इनके भाई रहेंगे पांडुरंग, तो पांडुरंग ब्रदर्स के द्वारा प्रार्थना समाज को फाउंड किया गया था। Whose autobiography is titled as I am no Masiha? I am no Masiha किसकी ऑटोबायोग्राफी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सोनू सूद। सोनू सूद की ऑटोबायोग्राफी है I am no मसीहा, और जो कोरोना के टाइम में इनके द्वारा काफ़ी ज़्यादा मदद करी गई है, जिसकी वजह से ये काफ़ी चर्चित रहे हैं और इनके रिलेटेड क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Vembanad lake is located in which state of India? Vembanad lake कहाँ पे है? तो हमारा आंसर हो जाएगा केरला। केरला स्टेट में लोकेटेड है Vembanad lake. India and Sri Lanka are joined by which of the following state? तो कौन सी स्टेट रहेगी जिसके द्वारा इंडिया और श्रीलंका ज्वाइन है, मिले हुए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा पाल्क स्टेट। तो पाल्क स्टेट जो है एक स्टेट रहेगी जिसके द्वारा इंडिया और श्रीलंका जुड़े हुए हैं।
Rowlatt Act was passed in which year? तो रोलेट एक्ट कब पास किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1919। तो हम 1919 से आपको तीन चीज बताते हैं। एक तो रोलेट एक्ट रहेगा 1919 का, जलियांवाला बाग मैस्कर हुआ था 1919 में, और खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट हुआ था 1919 में। तो तीनों को आप लिंक करके याद रखें, रोलेट एक्ट, जलियांवाला बाग मैस्कर और खिलाफत मूवमेंट, तो तीनों हो जाएंगे 1919। Who is the inventor of dynamite? Dynamite की खोज किसके द्वारा करी गई? तो हमारा आंसर हो जाएगा अल्फ्रेड नोबल। अल्फ्रेड नोबल के द्वारा करी गई थी, जिनके नाम पे ही नोबेल प्राइज को रखा गया है। कौन सी कंट्री से रिलेटेड है? तो ये कंट्री से रिलेटेड है स्वीडन से। इनके द्वारा डायनामाइट की खोज करी गई थी। How many writs are provided in the Indian constitution? तो हमारा जो भारतीय संविधान है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, उसमें टोटल कितनी रिट्स हैं? रिट्स आपसे पूछी जाती हैं, पांच रिट्स होती हैं। कौन-कौन सी रिट्स होती हैं, इनका जो नाम है वो आपको पता होना चाहिए। अगर आपको पता है कि कौन-कौन सी पांच रिट्स होती हैं तो आप इन पांचों रिट्स के नाम कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करके बताएं। आपको जरूर टाइप करने हैं पांचों के पांचों रिट्स के नाम। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Manikaran temple is located in which state of India? तो मणिकरण टेम्पल कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश स्टेट में लोकेटेड है मणिकरण टेम्पल। बगलीहर डैम कौन सी रिवर पे है? चिनाब रिवर पे। Is located in which state और यूनियन टेरिटरी ऑफ इंडिया? तो बगलीहर डैम जो कि चिनाब रिवर पे है, ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर जो यूनियन टेरिटरी है इंडिया की, यहाँ पे लोकेटेड है बगलीहर डैम और रिवर रहेगी Chenab river. What is the full form of UPS? UPS की फुल फॉर्म क्या होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा uninterrupted power supply. Uninterrupted power supply जो होती है फुल फॉर्म होती है यूपीएस की। यूपीएस का यूज करा जाता है, जैसे पावर कट होती है तो उसमें जो हमारा सिस्टम चल रहा है वो बंद ना हो, अन, अन, अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई मिलती रहे, इसलिए यूपीएस का यूज किया जाता है। तो यूपीएस की फुल फॉर्म हो जाएगी अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। जितने भी टॉपिक्स होते हैं, चाहे कोई भी टॉपिक हो, हर टॉपिक की आपको सेपरेट वीडियो चैनल पे मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। ऑल स्टैटिक gk टॉपिक के नाम से प्लेलिस्ट बनाई गई है, उसमें आपको सारे टॉपिक मिल जाएंगे। इसके अलावा ई बुक रहेगी 2000 क्वेश्चंस की, 99 रुपीज़ में आपको मिल रही है, वो आप बाय कर सकते हैं, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। उसके साथ ही साथ करंट अफेयर रहेगा 2021 का, जनवरी से लेके जून 2021 तक के 600 प्लस क्वेश्चंस रहेंगे, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। सिर्फ 29 रुपीज़ में आपको वो भी प्रोवाइड कराई जा रही है। धन्यवाद दोस्तों।